Eight minus twelve, eight minus twelve, answer कितना आ गया? वन माइनस सिक्स और वन माइनस फाइव। किसी भी डिटर्मिनेंट की दो रो सेम हो गई, मान लो ऐसे कॉपी कर दिया आपने, दो रो से one A three B three C three, ऐसा कर सकते हो आप। इस के को इस वाले कॉलम या इस वाले कॉलम में भी शिफ्ट कर सकते हैं। टू are to जोड़ो no problem, twelve R two जोड़ो no problem, lambda R two जोड़ो नो प्रॉब्लम। आप मेरी इंटेंशन समझ गए होंगे। मेरी इंटेंशन ये है, मुझे बताओ इसका, इसको प्रूव कर सकते हैं अपन? ये तो समझ में आ ही रहा है भाई। यहाँ पे A one plus capital A one into something आएगा। अब की बार का ट्वेल्थ का जो पेपर हुआ डिटर्मिनेंट का, वो पूरा कंप्लीटली सोल्व कर सकते हो अगर आपने जो डिटर्मिनेंट अभी पढ़ाया जा रहा है ये सीख लिया तो। बारहवीं का एक चैप्टर आपका अच्छी नींव रखी जाएगी, ठीक है। तो अपन बेसिक्स ऑफ डिटर्मिनेंट सीखेंगे Class 11th में, ठीक है। तो अपन बिल्कुल भी आलस नहीं करेंगे, डिटर्मिनेंट्स को सीख लेंगे ताकि जहां जहां जिस फॉर्मूले में डिटर्मिनेंट आए अपना एनालाइज करने की ताकत बढ़ जाए, ठीक है। डिटर्मिनेंट क्या होता है, शुरुआत करते हैं उसी से। डिटर्मिनेंट जो है एक ऑर्डर का भी हो सकता है, है ना, लेकिन एक ऑर्डर के डिटर्मिनेंट का आप करोगे क्या? नंबर पड़ा हुआ है, रख लो उसको डंडों के बीच में या वैसे ही रख लो। एक ऑर्डर के डिटर्मिनेंट होते हैं मगर किसी काम के नहीं होते। So we do not talk about determinant of order one. Determinant होते हैं आपके, देखो दो ऑर्डर के डिटर्मिनेंट होते हैं, तीन ऑर्डर के डिटर्मिनेंट होते हैं, है ना। ये देखिए आप यहाँ पे लिख तीन ऑर्डर का, चार ऑर्डर के डिटर्मिनेंट भी होते हैं, चार ऑर्डर के भी होते हैं। अच्छा यस, चार ऑर्डर का डिटर्मिनेंट भी अपन खोल सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। और अगर आप गलती से किसी अच्छे कॉलेज में चले गए तो वहां पे आपको हायर ऑर्डर के डिटर्मिनेंट काफी देखने को मिलेंगे, पांच ऑर्डर के, छह ऑर्डर के। तो अगर डिटर्मिनेंट के बेसिक्स क्लियर हैं तो कितना भी ऑर्डर हो, आगे बड़े ऑर्डर के डिटर्मिनेंट खोलने में और बड़ा मजा आता है फिर, मतलब और गेम हो रहा होता है वहां पे। हमारे सिलेबस में सिर्फ ऑर्डर दो और ऑर्डर तीन के डिटर्मिनेंट हैं, और हमारे सिलेबस की जितने कॉन्सेप्ट्स हैं उनमें ऑर्डर दो और तीन के डिटर्मिनेंट ही प्रयोग होते हैं। तो ऑर्डर दो एंड तीन के डिटर्मिनेंट हमारे सिलेबस में है, चार और उससे हायर ऑर्डर के डिटर्मिनेंट हमारे सिलेबस में नहीं है। तो इसलिए हम इनकी बात नहीं करने वाले, हम सिर्फ इन्हीं की बात करने वाले हैं। अब इन्हीं की बातों में इसकी तो क्या ही बात करनी, इसकी कोई बात करनी है क्या भाई? ये तो three into two minus four into five है, है ना, माइनस फोर्टीन। तो बात मेनली अपने को तीन ऑर्डर के डिटर्मिनेंट की करनी है। तो कहानी एकदम साफ है कि हम तीन ऑर्डर का डिटर्मिनेंट थोड़ा और ढंग से सीखना चाहते हैं। अब यहाँ पे बात कुछ ऐसी है कि एक डिटर्मिनेंट ले लेता हूं, ये ऐसा कुछ करके, ये ले लिया मैंने, ठीक है। ये जो डिटर्मिनेंट है, आप लोग इस डिटर्मिनेंट को जो ओपन करते हो, आपको सिखाया ही ऐसे गया है कि आप इसको रो नंबर वन से ओपन करते हो। एक्चुअली इंटरेस्टिंग बात यह है कि एक डिटर्मिनेंट को छह तरीकों से ओपन कर सकते हो आप। आप जैसे रो नंबर वन से ओपन करते हो, आप रो नंबर टू से भी कर सकते हो, रो नंबर थ्री से भी कर सकते हो, कॉलम नंबर वन से भी कर सकते हो, कॉलम नंबर टू से भी कर सकते हो, कॉलम नंबर थ्री से भी कर सकते हो। भगवान ने दुनिया में इतनी सिमेट्रिसिटी, इतनी सिंप्लिसिटी और इतनी अच्छी चीजें बनाई हैं कि वो बाई चांस घूम फिर करके वहीं जुड़ जाती हैं। मैं अब पहले भी बोलता रहा हूं, आप वो row one, row two, row three, column one, column two, column three, कहीं से ओपन कर लो, आंसर वही आना है। एक सेम आंसर को छह प्रकार से सजा सकते हो आप। समझ में आ रही कि नहीं आ रही? डायगोनल से ओपन नहीं करना है, ऐसी कोई चीज नहीं होती कि डायगोनल से ओपन कर दिया, ऐसा कुछ नहीं होता। डिटर्मिनेंट को किसी रो या किसी कॉलम से ओपन किया जा सकता है। जैसे कि आप पहली रो से इसको ओपन करते थे, आज अपन इसको दूसरी रो से ओपन करके देखते हैं, ठीक है। दूसरे वाली रो से ओपन करना है, ठीक है। अच्छा, एक चीज ध्यान रखो, किसी भी रो से ओपन करना हो ऐसे करो, आप यहां से लिखो plus minus plus minus plus minus plus minus plus. ये plus minus plus minus plus minus क्यों बनाए हैं? क्योंकि वो डिटर्मिनेंट ओपन करते हुए जरूरत नहीं होती, प्लस का टू इंटू फिर माइनस का थ्री, उसकी जरूरत नहीं होती अपने को। तो ये ऐसे लिख लो साइन, प्लस माइनस प्लस, कहीं से भी लिख लो, माइनस प्लस माइनस, कहीं से घूम जाओ आप, ऑल्टरनेट चलते हैं ये। अरे समझ में आ रही है? डायगनली देख लो आप, डायगनली तो नहीं, यूं यूं हॉरिजॉन्टल वर्टिकल कैसे भी आप घूमोगे, यूं यूं करके माइनस प्लस ऑल्टरनेट चलते हुए नजर आपको आ रहे होंगे, ठीक है। तो सेकंड रो से चलो ओपन करते हैं अपन। तो सेकंड रो से ओपन करते हैं तो देखो ये माइनस वन आएगा ब्रैकेट में कुछ, फिर प्लस वन आएगा ब्रैकेट में कुछ, और फिर माइनस वन आएगा ब्रैकेट में कुछ, ठीक है। अरे समझ में आ रही है? अच्छा चलो एक, एक इसको कॉलम से भी करेंगे ओपन। सेकंड रो से कर रहा हूं और कॉलम से बताओ कौन से, से करके दिखाऊं आपको। थर्ड कॉलम से करके दिखा देता हूं। थर्ड कॉलम से करो तो फोर का प्लस, फिर माइनस का वन और फिर प्लस का फाइव, ठीक। तो चलो सेकंड रो से पहले ओपन करते हैं। तो जब ये वाला एलिमेंट आप लिख रहे हो माइनस वन, तो ये जिस रो में है और जिस कॉलम में है उसको डिलीट कर दो आप। डिलीट करके दो ऑर्डर का डिटर्मिनेंट बच गया, इसकी वैल्यू निकाल दो, फिफ्टीन माइनस सिक्सटीन। तो ये कर दिया मैंने फिफ्टीन माइनस सिक्सटीन। अब ये जिस रो जिस कॉलम में उसको डिलीट कर दिया मैंने, ten minus sixteen, ten minus sixteen. अब इसको हटा दो, eight minus twelve, eight minus twelve, answer कितना आ गया? वन माइनस सिक्स और वन माइनस फाइव और फोर।
four minus minus one, ठीक, माइनस वन आंसर आ गया, आ रहा ना माइनस वन, देख लो कैलकुलेशन ठीक है, यस। अब मैं थर्ड कॉलम से ओपन कर रहा हूं तो फोर के बगल में क्या लिखोगे, four minus four zero, four minus four zero. One के बगल में क्या लिखोगे, एट माइनस ट्वेल्व। फाइव के बगल में क्या लिखेंगे, टू माइनस थ्री, ये तो जीरो हो ही गया। थ्री फोर और minus five minus one, answer same आ रहा है कि नहीं आ रहा? आएगा ही सेम। आप इसको किसी भी रो से खोल लीजिए, आप इस रो से ओपन कर लो, इस रो से ओपन कर लो, किसी कॉलम से ओपन कर लो, जैसे आपका मन करे, डिटर्मिनेंट की वैल्यू सेम आएगी। ये पहली प्रॉपर्टी हमने सीख ली आज, समझ में आ रही है? Value of determinant will be same, you can open the determinant from any of the row and any of the column. ठीक है, लिख लो इन बातों को। Value of the determinant will comes out to be same if we open the determinant from any of the row, determinant from any row or column. किसी भी रो या किसी भी कॉलम से अपन डिटर्मिनेंट को ओपन कर सकते हैं, डिटर्मिनेंट की वैल्यू बिल्कुल सेम आएगी। यहाँ तक की प्रॉपर्टी अपने को क्लियर है। मैं बोल रहा हूं कि एक डिटर्मिनेंट है, एक डिटर्मिनेंट है डी, है ना। डी क्या है? A one B one C one, A two B two C two, A three B three C three, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूं, दो रोज को इंटरचेंज कर रहा हूं। तो जब हम दो रोज को इंटरचेंज कर रहे हैं, यहाँ पे A one B one C one लिख रहा हूँ, यहाँ पे A two B two C two लिख रहा हूँ, और यहाँ पे ए थ्री, ये ऐसा ही रहेगा A three B three C three. तो दो रोज को जब हम इंटरचेंज कर रहे हैं, ये जो डिटर्मिनेंट बनेगा क्या ये डी ही रहेगा या फिर कुछ और इम्पैक्ट आएगा इसके ऊपर?
तो माइनस डी हो जाएगा, ये माइनस डी। कोई ज्यादा पूछे कि कैसे, मैं कहूँगा कि यार सोल्व करके इसकी वैल्यू निकाल लो, सोल्व करके इसकी वैल्यू निकाल लो, देखोगे तो माइनस साइन कॉमन आ रहा होगा। समझ में आ रही है बात? अगर हम दो कॉलम भी इंटरचेंज करेंगे तो भी माइनस साइन का फर्क आएगा। एक डिटर्मिनेंट की कोई भी दो रोज को इंटरचेंज करते हैं या दो कॉलम को इंटरचेंज करते हैं तो डिटर्मिनेंट के ऊपर माइनस साइन का फर्क आता है। एक और बात हमें <clears throat> यहाँ पे ये भी समझनी होगी कि मान लो मैंने फिर से दो रो को इंटरचेंज कर दिया तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो अगर ये ऑपरेशन आप दो बार करते हो, दो रो इंटरचेंज करके फिर से दो रो इंटरचेंज करो या दो रो इंटरचेंज करके दो कॉलम इंटरचेंज करो, तो एलिमेंट फिर, आ, इस प्रकार से रहेंगे कि डिटर्मिनेंट की वैल्यू सेम रहे। ठीक है, तो ये वाली बात लिख लो जरा साथ में। If we interchange, interchange any two rows और कॉलम्स और columns, then the determinant, then the determinant will get affected by negative, negative sign. Determinant जो है वो नेगेटिव साइन से अफेक्ट होगा, राइट है जी। अच्छा, एक और इंटरेस्टिंग बात बताता हूं आपको मैं। देखो, डिटर्मिनेंट एक वैल्यू है, डिटर्मिनेंट जो है वो एक वैल्यू है, डिटर्मिनेंट जो है वो एक वैल्यू है, बिल्कुल सही बात है जी, एक वैल्यू है, एक नंबर है, और एक नंबर को एक दूसरे नंबर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो एक डिटर्मिनेंट को अगर मैं किसी नंबर के से मल्टीप्लाई करता हूं, ध्यान से सुनना बात को, तो इसकी वैल्यू और के का जो मल्टीप्लिकेशन है वो उतना ही आएगा जितना कि इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू आएगी। ध्यान से सुनना बात को, जितना कि इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू आएगी। मतलब ये जो के है इसको आप किसी भी रो में शिफ्ट कर सकते हो, किसी भी रो में। आप ऐसा भी कर सकते हो, आप ऐसा भी कर सकते हो K A two, K B two, K C two, A one B one C one, A three B three C three, ऐसा कर सकते हो। आप इस के को इस वाले कॉलम या इस वाले कॉलम में भी शिफ्ट कर सकते हैं, ऐसा करके भी कर सकते हैं, यूँ भी कर सकते हैं। ये जो के है आप किसी भी रो या किसी भी कॉलम में मल्टीप्लाई कर सकते हो, ठीक है ना। तो इस प्रकार की कुछ और संभावनाएं भी होंगी एटसेट्रा। ये जो के है यहाँ पे भी लिखा जा सकता था, यहाँ पे भी थर्ड कॉलम से भी मल्टीप्लाई किया जा सकता था, थर्ड रो से भी मल्टीप्लाई किया जा सकता था। बड़ी सिंपल सी बात है इसको समझने के लिए। अगर मैं इस डिटर्मिनेंट को ओपन करूंगा तो K A one into something minus K B one into something plus K C one into something आएगा, तो के तो कॉमन आ गया, के तो कॉमन आ गया। ये बात इजीली फील की जा सकती है। अरे समझ में आ रही है? तो ये वाली प्रॉपर्टी भी अपन नोट कर लेंगे। नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है? नेक्स्ट प्रॉपर्टी कि एक डिटर्मिनेंट यहां पे लिख देता हूं मैं, ध्यान से सुनना। A one B one C one, A two B two C two, A three B three C three. एक डिटर्मिनेंट के करस्पॉन्डिंग एक दूसरा डिटर्मिनेंट बना रहा हूं जिसको इस डिटर्मिनेंट का ट्रांसपोज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ट्रांसपोज। ट्रांसपोज का मतलब क्या है? इस डिटर्मिनेंट में जो एलिमेंट रोज में लिखे हुए हैं वही एलिमेंट्स इस डिटर्मिनेंट में कॉलम में बन जाएंगे। इस खास डिटर्मिनेंट को, इस खास डिटर्मिनेंट को बोलते हैं, ये डिटर्मिनेंट इस डिटर्मिनेंट का ट्रांसपोज है। वैल्यू सेम रहेगी, अलग बात है। ये डिटर्मिनेंट को पहले तो ये समझना है कि ये डी ट्रांसपोज होता है, और हमें ये समझना है कि डी की वैल्यू और डी ट्रांसपोज की वैल्यू बराबर होते हैं। यही तो प्रॉपर्टी बता रहा हूं, है ना। आगे क्लास ट्वेल्थ में जब हम मैट्रिक्स चैप्टर पढ़ेंगे तो मैट्रिसेस में ये सिखाया जाएगा कि मैट्रिक्स के भी ट्रांसपोज होते हैं, और वहां पे फिर अलग बातें होती हैं। डिटर्मिनेंट कोई भी ले लो आप, उसके ट्रांसपोज की वैल्यू डिटर्मिनेंट डी की वैल्यू के बराबर ही मिलेगी, ठीक है। तो सेवन प्रॉपर्टीज हमने कर ली हैं। इसके बाद जो मैं आपको प्रॉपर्टी नंबर एट्थ और प्रॉपर्टी नंबर नाइन्थ जो बता रहा हूं, they are very important. Specially property number eighth is super important property. Property number eight is super important property. पहले आप समझ लें प्रॉपर्टी क्या है। मैंने एक डिटर्मिनेंट बना लिया sir, A one B one C one, A two B two C two, A three B three C three. कुछ लोगों ने कहा कि इस रो को इस रो में ऐड कर दो, और कहा value of determinant will remain unaffected. एक रो को किसी दूसरी रो में ऐड कर दो, एक बार या बार बार, किसी कॉलम को किसी दूसरे कॉलम में ऐड कर दो, एक बार या बार बार, किसी एक कॉलम में दोनों कॉलम उठा के ऐड कर दो, बड़ी तबाही मच सकती है। सब्ट्रैक्ट भी कर दो, सब्ट्रैक्शन भी एक तरीके का एडिशन ही होता है, नेगेटिव साइन के साथ बस। समझ में आ रही है? सुनो बात को ध्यान से। इस वाली रो को स्टैंडर्ड नाम है आर वन बोला जाता है, इसको बोलते हैं रो नंबर टू are to और इसको बोलते हैं रो नंबर थ्री आर थ्री। ये जो कॉलम है इसको बोलते हैं कॉलम नंबर वन, ये जो है कॉलम नंबर टू है और ये कॉलम नंबर थ्री है, ठीक है। तो रो नंबर वन जो है, ऐसे बोलते हैं कि row number one goes to, goes to row number one plus row number two. तो row number one goes to row number one plus row number two का मतलब है रो नंबर वन अभी नई बन गई row number one plus row number two करके। Now we have new row number one which is row number one plus row number two. मतलब रो नंबर वन में रो नंबर वन और रो नंबर टू जोड़ के मैंने नई रो नंबर वन बना दी, तो इसको ऐसा बोला जाता है R one goes to R one plus R two. इसको रीड कैसे किया जाता है, ऐसे R one goes to R one plus R two, ऐसे करके इसको प्रोनाउंसिएशन होता है। समझ में आ रही बात आपको? आप आर थ्री भी जोड़ सकते हो, आर वन, आर वन के अंदर आर टू जोड़ो, आर थ्री जोड़ो, no problem. Two R two जोड़ो, no problem. Twelve R two जोड़ो, no problem. Lambda R two जोड़ो, नो प्रॉब्लम। आप मेरी इंटेंशन समझ गए होंगे। मेरी इंटेंशन ये है कि आर वन को सेम यूँ ही रखना है, इसको कुछ छेड़ना नहीं है। इसके साथ लेमडा आर टू कर दो, म्यू आर थ्री कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। समझ में आ रही कि नहीं आ रही? आर टू को जोड़ दो, घटा दो, कोई टेंशन नहीं है। किसी नंबर से मल्टीप्लाई करके जोड़ दो, घटा दो, तो बिल्कुल भी टेंशन नहीं है। Same operation can be done with any row and any column. जैसे कॉलम नंबर वन है, आप चाहते हो कॉलम नंबर वन में ए टाइम्स कॉलम नंबर टू जोड़ें और बी टाइम्स कॉलम नंबर थ्री जोड़ें, भाई जोड़ लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सेम या similar type of operation, similar type of operations can be done with any row और एनी कॉलम। आप सोच रहे होंगे कि कैसे हो गया, ऐसा सोच रहे होंगे, बताता हूं अगली प्रॉपर्टी के बाद। ठीक है, ये वाली प्रॉपर्टी समझ में आ गई। एक बार अगली प्रॉपर्टी अपन सीखते हैं, उसके बाद बताता हूं। देखिए अगली प्रॉपर्टी बड़ी मस्त है। इस प्रॉपर्टी का यह कहना है कि भैया देखो A one plus A one, पहली रो को ध्यान से देखिए, B one plus capital B one, C one plus capital C one, यहाँ है ए टू, यहाँ है बी टू और यहाँ है सी टू, यहाँ है ए थ्री, यहाँ है बी थ्री और यहाँ है सी थ्री। ठीक है, एक डिटर्मिनेंट को दो डिटर्मिनेंट में स्प्लिट किया जा सकता है by keeping any two rows और any two columns as it is. एक डिटर्मिनेंट को आप दो डिटर्मिनेंट में स्प्लिट कर सकते हो। मान लो मैं इन दो रो को सेम रखते हुए स्प्लिटिंग कर रहा हूं, सेम रखते हुए स्प्लिटिंग कर रहा हूं, है ना, ये तो सेम रख दिए और ये हो गया। देखो ए वन को यहां सजा दो और कैपिटल ए वन को यहां, बी वन को यहां, कैपिटल बी वन को यहां, स्मॉल सी वन को यहां, कैपिटल सी वन को यहां, ऐसा करके। कोई आदमी बोलेगा कि जी नहीं, मैं तो ऐसा सोच रहा हूं कि ये एक ही एलिमेंट है, इसके बगल में बस जीरो लिखा हुआ है। मैं कह दूंगा कोई टेंशन नहीं, आप ऐसे लिख दो A one plus capital A one और यहां जीरो लिख दो, मुझे इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अरे समझ में आ रही है? यहां पे मुद्दे की बात यह है, यहां पे जो मुद्दे की बात है वो ये है कि दो रोज को या दो कॉलम्स को सेम रखते हुए पहली रो को या फिर जो भी कॉलम में अगर कर रहे हो तो कॉलम में इसको फिर आप दो डिटर्मिनेंट में स्प्लिट कर दो एलिमेंट्स को।
ठीक है, मुझे बताओ इसका, इसको प्रूव कर सकते हैं अपन? ये तो समझ में आ ही रहा है भाई। यहाँ पे A one plus capital A one into something आएगा, तो यहाँ पे ए वन इंटू समथिंग और फिर कैपिटल ए वन, और तो कॉमन आकर के वो A one plus capital A one हो ही रहा है। तो अगर ये समझ में आ रहा है तो मैं कह रहा हूँ कि ये तो और अच्छे से समझ में आ रहा है भाई। मैं कह रहा हूँ कि आप रो नंबर वन में रो नंबर टू जोड़ोगे, देखो आप रो नंबर वन में रो नंबर टू जोड़ोगे, ध्यान से सुनना, आप रो नंबर वन में रो नंबर टू जोड़ोगे, बिल्कुल ही ध्यान से सुननी है बात आपको। अगर आपको प्रॉपर्टी नंबर नाइन्थ समझ में आ गई तो मैं कह रहा हूं ये तो समझ में आएगी। रो नंबर वन में रो नंबर टू जोड़ोगे तो ऐसा बन गया। मैं कह रहा हूं इसको स्प्लिट कर लो दो डिटर्मिनेंट में। हाँ, जब आप स्प्लिट करोगे तो ये A one B one C one हो गया, यहाँ पे A two B two C two, A three B three C three, और यहाँ पे A two B two C two और यहाँ पे A two B two C two, तो फर्क ही नहीं पड़ रहा ना, ये तो जीरो हो गया। आप ये भी जोड़ते तो तीन में स्प्लिट हो जाता, तो फिर दो सेम हो जाती। अरे समझ में आ रही है ये बात, फील हो रही है? तो ये तो मतलब ऐसी कोई प्रॉपर्टी नहीं है जो मैंने प्रूव करके नहीं बताई हो, सबके प्रूफ इजीली समझे जा सकते हैं, अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी पड़ेगी बस। ठीक है, तो ये प्रॉपर्टी एकदम क्लियर हो गई, ये वाली प्रॉपर्टी एकदम क्लियर हो गई। ठीक है, एक और बात जो है जेई वाले कई बार कर लेते हैं, तो मैं नहीं चाहता कोई छोड़ूं। टेंथ प्रॉपर्टी और कर ली तो डिटर्मिनेंट की सारी प्रॉपर्टी हो गई, फिर कुछ नहीं बचा, मतलब ट्वेल्थ क्लास का जो भी सिलेबस है उसमें जितनी प्रॉपर्टीज हैं सारी अपने को समझ में आ गई। नेक्स्ट प्रॉपर्टी ये कहती है कि अगर एक डिटर्मिनेंट हो पॉलिनोमियल एंट्रीज के साथ, जैसे पॉलिनोमियल एंट्रीज हैं, यहाँ पे एक्स स्क्वायर माइनस वन है, एक्स माइनस वन है, एक्स क्यूब माइनस वन है, एक्स है, एक्स स्क्वायर है, टू एक्स प्लस वन है, एक्स की पावर फाइव प्लस वन है, एक्स माइनस थ्री है, टू एक्स माइनस फोर है, है ना। तो ये कंप्लीट डिटर्मिनेंट को देखोगे तो this determinant is a polynomial in x, this determinant, this determinant is a polynomial in x. ये x में क्या है, एक पॉलिनोमियल है। अगर x इक्वल टू ए रखने पे ये डिटर्मिनेंट जीरो आता है, if at x equal to a the value of determinant is zero, then x minus a will be the factor of the determinant. तो सिंपल बात है, फैक्टर थ्योरम है भैया, तो बस डिटर्मिनेंट की भाषा में लिख दी और कोई बात नहीं है। Will be the factor of the determinant. Determinant के बारे में इतनी कहानी अगर अपने को समझ में आ जाती है और कुछ प्रॉब्लम्स हम कर लेते हैं तो डिटर्मिनेंट पे आपकी अच्छी कमांड बन जाएगी। नोट करेंगे प्रॉपर्टीज को एक बार। डन। चलो फिर एक क्वेश्चन करते हैं जरा, है ना, एक क्वेश्चन करा रहा हूं मैं आपको। ये क्वेश्चन क्या है कि without expanding the determinant, without expanding the determinant as far as possible, as far as possible, proof that, proof that determinant है आपका ऐसा कुछ, proof that this determinant is equal to x minus y into y minus z into z minus x। ठीक है, हमें प्रूफ करना है कि जो डिटर्मिनेंट है इसकी वैल्यू इसके बराबर होगी, लेकिन इसने कहा है बिना एक्सपेंड किए हुए, है ना, बिना एक्सपेंड किए हुए मतलब by using properties as far as possible. ऐसा स्टेटमेंट कभी लिखा जाए without expanding the determinant as far as possible, इसका मतलब वो बात कर रहा है without expanding by using properties. आप प्रॉपर्टीज का इस्तेमाल कीजिए जब तक संभव हो। अब कब तक संभव होता है आइए एक बार इस प्रॉब्लम में अपन डिस्कस कर लेंगे तो एक आइडिया लग जाएगा आपको। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आप खुद अटेम्प्ट करना। यहाँ पे मैंने डिटर्मिनेंट ले लिया है वन एक्स एक्स स्क्वायर, है ना, one y y square, one z और जेड स्क्वायर। ठीक है, आपको एक बात बता दूं, हमें डिटर्मिनेंट में सबसे लविंग जो लगता है वो जीरो लगता है। जितने जीरो डिटर्मिनेंट में होंगे बहुत मजेदार चीज होगी। ठीक है, तो ये बात अपने को समझ में अगर आती है तो मैं कह रहा हूं कॉलम नंबर वन को column number one minus column number two बना दो। भाई क्यों बना दो? इंटेंशन ये है कि वन माइनस वन होके क्या आएगा, जीरो आएगा, और यहां पे क्या जाएगा, एक्स माइनस वाई, और यहां हो गया x square minus y square. ठीक है, क्लियर है यहां तक? और मैं कह रहा हूं ऐसा करके कॉलम नंबर टू में भी एक हरकत कर दो आप, column number two minus column number three कर दो। जब आप ऐसा करोगे तो ये जीरो हो गया, ये y माइनस जेड हो गया, y square minus z square हो गया, ये ऐसा कोई सीन हो गया। ठीक, ऐसा कोई सीन हो गया। ठीक, अब मुझे एक बात बताओ, जो कॉलम नंबर वन है मेरा, जो कॉलम नंबर वन है, क्या इसमें से कुछ कॉमन आ रहा है?
X minus y common आ रहा है भाई, ये x minus y into x plus y है, तो कॉलम नंबर वन में से x माइनस वाई कॉमन आ रहा है और ये है कॉलम नंबर टू। क्या कुछ कॉलम नंबर टू में से भी कॉमन आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है। तो जब मैं कॉमन ले लूंगा तो मेरे पास एक डिटर्मिनेंट यहाँ पे जो बचेगा, यहाँ बचेगा जीरो, यहाँ बचेगा वन और यहाँ बचेगा x प्लस वाई, यहाँ बचेगा जीरो और यहाँ बचेगा वन और यहाँ बचेगा वाई प्लस जेड, यहाँ है वन, यहाँ है जेड और यहाँ है जेड स्क्वायर। अब इसने कहा था without expanding the determinant as far as possible, तो यहाँ तक तो भाई हमने यहीं तक पॉसिबल है इसका एक्सपेंशन ना करना। अब तो एक्सपेंड लास्ट मोमेंट में तो करना पड़ेगा। तो अब दो जीरो आने के बाद एक्सपेंशन आप कर सकते हो ऐसी प्रॉब्लम्स में, है ना। इस यानी इस प्रॉब्लम्स का जो है उद्देश्य होता है कि आप दो जीरो किसी रो या किसी कॉलम में बना लो। समझ में आ रही है? तो हाँ, तो अगर मैं इसको फर्स्ट रो से ओपन करूंगा तो अब कुछ नहीं बचा, तो one into this into this minus this into this करना है। तो अब यहाँ पे देखो x minus y into y minus z तो है ही ना। अब दिस इंटू दिस करोगे आप तो y प्लस जेड हो गया, एंड दिस इंटू दिस करोगे आप माइनस एक्स माइनस वाई हो गया। तो मुझे लगता है शायद ये प्रॉब्लम हो गया सॉल्व है। तो अच्छा देखो कितने प्यार से सोल्व हुआ है, प्रॉपर्टीज लगाई तो, है ना। आप इसको डायरेक्टली एक्सपेंड करोगे ना तो भी हो जाएगा, खिचड़ी बनेगी थोड़ी। तो ब्यूटी ऑफ द प्रॉपर्टीज आप देख सकते हो कि डिटर्मिनेंट को कितना सीधा सिंप्लीफाई बना के, सीधा एकदम सजा करके जो है फैक्टर्स बना करके आपको दिया है, ठीक है। ये ब्यूटी है, ठीक है। इसी तरीके का एक प्रॉब्लम मैं और दूंगा आपको, ठीक है, कि विदाउट एक्सपेंडिंग, है ना, बाय यूजिंग प्रॉपर्टीज, मैं कह रहा हूं आपको by using properties, properties without expanding the determinant as far as possible, as far as possible, proof that, मजा आएगा आपको प्रूफ करके, कोशिश करें जरा, proof that one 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 x y z x cube y cube z cube is equal to x minus y, y minus z, z minus x into x plus y plus z, ठीक है। करो जरा इसको प्रूफ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे अपन, है ना, ये लेफ्ट हैंड साइड जो है ना, लेफ्ट हैंड साइड को अगर अपन लें तो इस डिटर्मिनेंट में अपन क्या करेंगे, C one goes to C one minus C two कर देंगे और C two goes to C two minus C three अगर अपन कर देंगे तो जीरो एक्स माइनस वाई और x cube minus y cube हो गया, zero y minus z y cube minus z cube हो गया, वन जेड और ये जेड क्यूब हो गया, ठीक है। तो x cube minus y cube के अंदर एक x माइनस वाई छुपा हुआ होता है, ठीक है। तो you can take x minus y common from column number one and y minus z from column number two. तो इसमें से x माइनस वाई को अगर अपन कॉमन ले रहे होंगे तो यहाँ पे x square plus x y plus y square बचेगा और इसमें zero one y square plus y z plus z square यहाँ पे बचेगा और कॉलम नंबर थ्री जो है वो कुछ ऐसा रहेगा। अब जो है column number one goes to column number one minus column number two अगर हमने कर लिया तो देखो x minus y into y minus z मैंने यूँ का यूँ रखा है ना, column number one minus column number two फिर से कर दिया तो जीरो माइनस जीरो जीरो। तो यहाँ पे मेरा इंटरेस्ट एक और जीरो में था ऐसे ही मजे लेने के लिए कि चलो जीरो जितनी हो तो अच्छा है। और जब दिस माइनस दिस करेंगे ना तो y square y square cancel होगा, तो यहाँ आ रहा होगा x square minus x square minus z square plus x y minus y z, x y minus y z, ऐसा सीन आ रहा होगा। और यहाँ पे zero one y square plus y z plus z square हो जाएगा। और यहाँ पे आगे आ, ये थोड़ा स्पेस का इशू है, कोई बात नहीं, मैनेज कर लेंगे। वन जेड और जेड क्यूब, ऐसा कुछ सीन हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो क्वांटिटी है ना, ये वाली क्वांटिटी, इस क्वांटिटी को अगर थोड़ा ध्यान से देखोगे ना, x square minus z z square plus x y minus y z, x square minus z square plus x y minus y z को देखोगे तो यहाँ पे x minus z into x plus z हो गया, वाई कॉमन लोगे तो एक्स माइनस जेड हो गया, एक्स माइनस जेड यहाँ पे अगर कॉमन ले लिया आपने तो x plus y plus z, ये तो बढ़िया चीज़ बन गई, तो बढ़िया चीज़ हो गई, तो क्वेश्चन खत्म ही हो गया। तो मतलब जो डिटर्मिनेंट हमारा था x minus y y minus z, यहाँ जीरो बना, यहाँ जीरो बना, तो ये वाली जो टर्म है ये आ गई है x minus z into x plus y plus z, यहाँ पे जीरो है, वन है, y square plus y z plus z square है, यहाँ वन जेड और जेड क्यूब है, ठीक है, ठीक है ना। ये तो हमने एक फैक्टर्स किए थे अलग से, ठीक है जी, यहाँ रख लेते हैं इस बात को। तो अगर अपन यार यहाँ से फर्स्ट रो से इसको ओपन करते हैं तो this into this is zero minus this into this, तो हमारे पास सीन हो जाएगा कि भाई x minus y into y minus z into minus of x minus z into x plus y plus z, ऐसा करके माइनस साइन को इसमें एडजस्ट करोगे तो z minus x यहाँ पे हो जाएगा। तो सीन बन रहा है x minus y into y minus z into z minus x into x plus y plus z. I hope आपको बातें समझ में आ रही होंगी। हाँ, कॉमन ले सकते थे, ओपन कर लिया, कॉमन लेके ओपन कर लिया, बात तो वही है सारी की सारी, ठीक है। तो देखो खटाक से फैक्टर बने, आप इसको ओपन करके फैक्टर बना के देखना है ना, आपको घुमाएगा थोड़ा सा, है ना, एक प्रॉपर्टीज का इस्तेमाल करके फैक्टर बनाए तो आइडिया लग रहा है ना प्रॉपर्टीज का इस्तेमाल कहाँ करते हैं, कैसे करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमें प्रूफ करना है ये जो डिटर्मिनेंट है इसको इसके बराबर, ठीक है ना। ये वाला प्रॉब्लम भी बड़ा स्टैंडर्ड प्रॉब्लम है, मतलब होना ही चाहिए। देखते हैं जरा, लेफ्ट हैंड साइड को पिक कर लिया मैंने, लेफ्ट हैंड साइड को पिक कर लिया, ठीक है। Column number one goes to column number one minus column number two and column number two goes to column number two minus column number three. तो दिस माइनस दिस किया zero, x square minus y square, this minus this किया x cube minus y cube, ठीक है। One y square y cube, one z square z cube, ठीक। अच्छा, column number two minus column number three भी कर दिया था ना मैंने, तो यहाँ पे हो जाएगा this minus this zero, y square minus z square, y cube minus z cube, right. So column number one में से इजीली देख सकते हो कि x माइनस वाई कॉमन आ रहा होगा, कॉलम नंबर टू में से y माइनस z कॉमन आ रहा होगा। इसमें जब x माइनस वाई को आप कॉमन लोगे तो यहाँ x प्लस वाई आ जाएगा और यहाँ पे x square plus x y plus y square आ जाएगा। यहाँ से y माइनस जेड को कॉमन लोगे तो y प्लस जेड आ जाएगा और यहाँ पे y square plus y z plus z square आ जाएगा। कॉलम नंबर तीन मेरा यूँ का यूँ है, नो प्रॉब्लम। अब यहाँ पे क्या ऑपरेशन फिर से करना चाहिए, मजा आएगा जिसमें column number one goes to column number one minus column number two. फिर से अगर अपन ये ऑपरेशन कर दे रहे हैं तो यार यहाँ पे देखो जीरो ही रहेगा, दिस माइनस दिस करके y और y कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे x माइनस z अपन बना देंगे और दिस माइनस दिस जब करेंगे तो मैंने अभी पिछले प्रॉब्लम में बताया था कि ये चीज बन जाएगी आपकी x minus z into x plus y plus z। सहमत हो क्या इस बात से? अभी बताया था मैंने दिस माइनस दिस करके तो ये वाली क्वांटिटी आएगी और इसके फैक्टर करने तो आते हैं अपने को, ठीक है ना, है ना। ये चीज मैं बता चुका हूं अभी लास्ट क्वेश्चन में, this minus this will be this quantity. और यार बाकी कर लिया कॉपी, जीरो वाई प्लस जेड और y square plus y z plus z square, ठीक है, वन जेड स्क्वायर जेड क्यूब, ठीक, ऑलराइट। अच्छा ये इसके फैक्टर्स थे यहाँ पे, ये भी मेंशन करना जरूरी है। फैक्टर्स इसके थे यहाँ पे x minus y, y minus z, है ना। तो यार इनको वापस कॉपी कर लेता हूँ, x माइनस वाई और y माइनस जेड को, x minus y into y minus z। अब यहाँ पे आप इजीली देख सकते हो कि पहले कॉलम में मेरे को x माइनस जेड भी कॉमन मिल रहा है, पहले कॉलम में मेरे को x माइनस जेड भी कॉमन मिल रहा है। अब यहाँ पे पहले कॉलम में यार कुछ ऐसी स्थिति पैदा हो गई है, ऐसी स्थिति पैदा हो गई है, ठीक है। यहाँ zero y plus z, y square plus y z plus z square हो गया, ठीक है, one z square z cube, ऐसा सीन हो गया, ठीक है। अब यार यहाँ से अगर हम फर्स्ट रो से इसको ओपन कर देंगे तो ओपन कर देंगे तो this into this minus this into this हो जाएगा, कर दे रहे हैं तो हमारे पास x minus y, y minus z और x माइनस जेड यहाँ पे आ चुका है। अब हम क्या कर रहे हैं, one into this into this, this into this करने पे यहाँ y square plus y z plus z square हमें प्राप्त होगा, माइनस दिस इंटू दिस करेंगे माइनस, तो y को मल्टीप्लाई करेंगे तो minus x y minus y square minus z square, और z को मल्टीप्लाई करेंगे तो minus x z minus y z minus z square, ऐसा सीन आ रहा होगा। ऐसा सीन आ रहा है क्या? Yes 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 yes, ठीक है। आ, X Y Y Z Z square यहाँ आ गया, एक्स वाई वाई स्क्वायर और यहाँ पे वाई जेड आ रहा है, है ना, यहाँ आ रहा है आपका वाई जेड, ठीक है। तो यार minus z square plus z square से कैंसिल हो रहा है, minus y square plus y square से कैंसिल हो रहा है, ये इससे कैंसिल हो रहा है, और आप देख रहे हैं एक माइनस साइन कॉमन आ रहा है, minus x y minus x z minus y z में से माइनस साइन को मैं इस फैक्टर में एनालाइज, इस फैक्टर में अगर एडजस्ट कर दूंगा तो मेरे को देखो ये वाले दो फैक्टर जो है मैं एज इट इज रख रहा हूं, ये दो फैक्टर मैंने यूं क्यों कॉपी कर दिए, इसका माइनस कॉमन लेके इस फैक्टर में एडजस्ट करूंगा तो z माइनस एक्स यहाँ पे बन जाएगा और यहाँ बचेगा x y plus y z plus z x. I hope आप इस बात को समझ पा रहे होंगे, करेक्ट है? तो हो गया है प्रूफ, ठीक है। मैं बता दूं अच्छे जो स्टूडेंट्स हैं वो यार इन Determinants को याद करते हैं। कौन से Determinants को याद करते हैं? सबसे पहला डिटर्मिनेंट वन वन वन, देखो साथ के साथ याद करो, एक्स वाई जेड की लाइन आ गई, X square Y square Z square, ठीक। तो ये हो गया। साथ के साथ आप अगर इनको याद कर लें तो बड़ा सिंपल सिंपल फैक्टर है, X minus Y, Y minus Z, Z minus X, ठीक है। दूसरा यहाँ पे जो डिटर्मिनेंट बन रहा है one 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 X Y Z X square Y square Z square, पहले से हो गया, हाँ यहाँ पे X cube Y cube Z cube, X cube Y cube Z cube. तो यहाँ पे जो डिटर्मिनेंट बनेगा, ये यहाँ पे देखने वाली बात है, ये तीन फैक्टर जो हैं ये यहाँ पे कॉपी हो रहे हैं और एक्स्ट्रा टर्म जो है x plus y plus z की आ रही है, ठीक है, एक्स्ट्रा टर्म आ रही है, ठीक। और यहाँ पे जो थर्ड डिटर्मिनेंट है वो कुछ ऐसा है, है ना, यहाँ पे भी x minus y, y minus z, z minus x यूं का यूं है और extra term x y plus y z plus z x की आ रही है, ठीक है। तो ये जो डिटर्मिनेंट है यार इनको याद कर लें, है ना, है ना, इंपॉर्टेंट Determinants इनको अपन बोल सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट Determinants हैं, है ना, आप इनको याद कर लें। लर्न फॉर ऑब्जेक्टिव पेपर, जो ऑब्जेक्टिव एग्जाम्स हैं उनके लिए ये डिटर्मिनेंट अच्छे स्टूडेंट्स इनको याद रखते हैं, करेक्ट। तो यहाँ पे जो प्रॉब्लम है, क्यूट सा प्रॉब्लम है, आप देख लें इधर, डिटर्मिनेंट है हमें दिया हुआ है कि बताइए, मतलब हमें प्रूफ करने के लिए दिया हुआ है, क्या प्रूफ कीजिए one plus A square plus B square plus C square होगा, ठीक है। बड़ा क्यूट सा प्रॉब्लम है। इंटरेस्टिंग बात यहाँ पे यह है कि A square plus B square plus C square में अपना पूरा इंटरेस्ट यहाँ पे होना चाहिए, ठीक है। तो मैं इस डिटर्मिनेंट के साथ एक हरकत कर रहा हूं, आप हरकत समझना क्या है, है ना।
आपको अच्छी लगेगी। एक बार तो कॉपी कर लिया मैंने इसको, ऐसे ही अच्छा लगेगा कॉपी करना भी। कॉपी कर लिया पहले तो, और मेरा मन कर रहा है कि मैं पहले कॉलम में से एक कॉमन ले लूं। तो जब पहले कॉलम में से मैं एक कॉमन लूंगा तो यहां a plus one by A बच गया, यहां b और यहां c। दूसरे कॉलम में से जब मैं b कॉमन ले लूंगा तो क्या बच गया, a b plus one by b, क्या बचा c। तीसरे कॉलम में से c कॉमन ले लो आप तो क्या बच गया a, उसके बाद यहां पे b c plus one by c, ठीक है ना। कॉमन ले लिया ए बी सी को पहले कॉलम, दूसरे कॉलम एंड तीसरे कॉलम से रेस्पेक्टिवली। अब मैं कह रहा हूं कि इस ए को पहली रो में मल्टीप्लाई कर दो, इसको पहली रो में मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस वन, यहां पे ए स्क्वायर और यहां पे मैं कह रहा हूं इस बी को दूसरे वाली रो में मल्टीप्लाई कर दो, B square B square plus one B square. मैं बोल रहा हूं सी को तीसरे वाली रो में मल्टीप्लाई कर दो, C square C square C square plus one. Determinant वही है, शकल बदल ली है। यहाँ पे ए बी ए सी जैसी चीजें दिख रही थी, यहाँ पे स्क्वायर जैसी चीजें दिखना चालू हो गई हैं। अब मैं कहता हूं कि आप एक इंटरेस्टिंग हरकत करो यहाँ पे, R one goes to R one plus R two plus R three. आप बताएं अगर ये हरकत कर दें अपन तो one plus A square plus B square plus C square बन जाएगा यहाँ पे, one plus A square plus B square plus C square बन जाएगा यहाँ पे, one plus A square plus B square plus C square बन जाएगा यहाँ पे। अरे समझ में आ रही है बात? ठीक है। और यहाँ जो है, यहाँ जो है गाड़ी ऐसी की ऐसी है। मेरा इंटरेस्ट था भाई इस क्वांटिटी के अंदर, इसलिए मैंने किया। सीधा कॉमन ले लूंगा, हो जाएगा सवाल। तो पहले तो मैं कॉमन ले ही लूं, पहले तो मैं क्या कर रहा हूं, कॉमन ले ही लूं। और चलो कॉमन भी नहीं ले रहे हम, तो कह रहे हैं चलो एक हरकत और करो, C one goes to C one minus C two वाली, एक और हरकत करो C two goes to C two minus C three वाली। तो जब दिस माइनस दिस कर रहे होंगे तो दिस माइनस दिस करने पे जीरो आंसर यहाँ पे, यहाँ पे जीरो वैल्यू आ रही होगी। जब आप दिस माइनस दिस कर रहे होंगे तो माइनस वन आ रहा होगा और दिस माइनस करने पे जीरो आ रहा होगा। तो कितनी इंटरेस्टिंग यहाँ पे देखिए कॉलम नंबर वन की एंट्रीज हैं, this minus is zero one और माइनस वन, जीरो वन और माइनस वन।
जीरो वन और माइनस वन, और यहाँ one plus A square plus B square plus C square, और यहाँ के एंट्रीज क्या हैं, बी स्क्वायर है और एक है सी स्क्वायर प्लस वन। यहाँ के एंट्रीज हैं बी स्क्वायर और एक है सी स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। अब आप देखिए रो नंबर वन से अगर आप ओपन करेंगे इसको तो आपको क्या यहाँ मिलेगा, one plus A square plus B square plus C square into, है ना भाई, देखो ये देखो कर दिया, into this into this one minus zero, हो गया प्रूफ, वेरी सिंपल, ठीक। तो मैनेजमेंट यहाँ पे चीजों का करना है डिटर्मिनेंट के सवालों में। तो और भी तरीके हो सकते हैं इसको करने के, मगर ये जो तरीका है देखो कितना फ्लुएंट है, है ना, बिल्कुल एकदम जो बात पूछी गई है सीधा वहीं तक लेके जा रहा है, ऐसे दाएं बाएं नहीं चल रहा, इंट्यूटिव भी है। यहाँ पे आके पूरा इंट्यूशन यहाँ पे लग रही है कि हाँ यार क्या क्या हरकत करनी, कौन कौन सा ऑपरेशन करना है। And we always love zeros in determinant, ठीक है, कर लीजिए नोट। तो यार ये जो कहानी है ये बेसिक्स ऑफ डिटर्मिनेंट की कहानी है, ठीक है। और अपन आगे जब डिटेल्ड डिटर्मिनेंट सीखेंगे तो सवाल करेंगे, ठीक है। तो अब आप डिटर्मिनेंट को मैनेज करने लायक हो गए हो बहुत ही प्यार से, ठीक है जी। लिख लो इस प्रॉब्लम को, ठीक है। Note, we love zeros, zeros in determinant, determinant में जीरोस हमको बेहद पसंद हैं, राइट।